हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि हजारों साल पुरानी बावली किस काम आती थी। देखिए, बावली या बावड़ी का निर्माण भारत में हजारों साल पहले होता था। ये सिर्फ भारत में पाई जाती है। इनकी गहराइयों में भारतीय सभ्यता का इतिहास दबा हुआ है। बावली ऐसे तालाब या कुएं को कहते हैं जिसमें पानी तक पहुंचने के लिए सीढ़ियां बनी होती हैं। भारत में सातवीं सदी से लेकर उन्नीसवीं सदी तक बावलियां बनती रहीं। बावली को राजस्थान में बावड़ी कहते हैं। दिल्ली से लेकर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक और राजस्थान समेत कई राज्यों में बावलियां बनी हुई हैं। बावली का निर्माण पानी जमा करने के लिए किया जाता था। इस पानी का इस्तेमाल गर्मी के दिनों में होता था। रोजमर्रा के कामों से इतर सिंचाई में भी यह पानी यूज होता था। बावली बनाने के लिए गहरी खाइयाँ खोदी जाती थी, फिर बिना मोर्टार के पत्थर से दीवारें खड़ी की जाती थी और सीढ़ियाँ बनाई जाती थी। बावली के दो हिस्से होते थे, एक जहाँ से पानी आता है और दूसरा सीढ़ियाँ। बावली के चैम्बर्स को ऐसा बनाया जाता था कि गर्मियों में यह काफ़ी ठंडी रहती थी। सामान्य कुएं और बावली में फ़र्क यह है कि बावली में सीढ़ियाँ होती हैं। अगर पानी का लेवल घट भी जाए तो इंसान सीढ़ियों से नीचे जाकर पानी ला सकता है। सूखा पड़ने पर बावली बड़े काम आती थी। यहाँ तक सामाजिक और धार्मिक आयोजन के लिए भी लोग जुटते थे।